Hello guys, welcome to my YouTube channel. उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खुश होंगे, आपके बच्चे हेल्दी होंगे और आप लोग कोई भी स्ट्रेस नहीं ले रहे होंगे। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि बहुत कि हमारा बच्चा छः महीने के बाद क्या खाए। हमारा बच्चा छः महीने का हो गया है और हमको समझ में नहीं आ रहा है हम उसे क्या खिलाएँ। तो मैं गाइस अपना एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ। जब मेरा बच्चा छः महीने का हो गया था तो मैंने उसे फ़र्स्ट टाइम थोड़ा सा ऊपर का दूध एक बार, मैंने वो छः महीने तक मदर फ़ीड पे था और इनिशियल स्टार्टिंग मैंने ऐसे करी थी कि मैं उसे बस दिन के एक टाइम ऊपर का दूध देती थी। सिंस वो छः महीने का गर्मियों में हुआ था तो मैंने ग्रेजुअली दस पंद्रह दिन ऊपर का दूध दिया, फिर मैंने दही भी इंट्रोड्यूस कर दिया था उसको। मीठा दही मैं देती थी उसे और मीठा दही मैं उसे चांदी के बर्तन में और दूध भी मैं उसे चांदी के ही बर्तन में गर्म करके देती थी। तो कहते हैं चांदी के बर्तन से बच्चे का दिमाग तेज़ होता है। तो स्टार्टिंग में मैंने पहले एक टाइम उसके साथ ऊपर का दूध स्टार्ट किया और फिर मैंने दही स्टार्ट किया। फिर जब एक महीना और बीता, थोड़ा सा वो सात महीने, साढ़े सात महीने का हुआ तो मैंने दो टाइम ऊपर का दूध देना स्टार्ट करा और फिर मैंने उसको, उसके, उसको एक एक गस्सी जैसे टेस्ट के लिए, उसका टेस्ट डेवलप हो, इसलिए मैंने उसको थोड़ा फ्रूट देना स्टार्ट करा। एकदम से गाइस कोई भी बच्चा एकदम से ऊपर का खाना नहीं खा सकता है। आप अगर उसे मदर फ़ीड में रख रहे हैं तो मदर फ़ीड में बच्चा और भी ज़्यादा मुश्किल पैदा करता है खाना खाने में। बट आप ये स्ट्रेस बिल्कुल भी मत लीजिए कि वो नहीं खा रहा तो कैसे क्या होगा। इवेंचुअली साल भर, दो साल बाद आपका बच्चा जब ढाई तीन साल का होगा, वो अपने आप खाने खाना खाना खाने लगेगा और आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मेरे बच्चे के अलावा मैंने और भी बहुत सारे बच्चे पाले हैं तो मुझे काफ़ी एक्सपीरियंस है इस चीज़ का, जिसकी वजह से मैंने ये वीडियो बनाया है उन माओं के लिए जो बहुत परेशान रहती हैं कि मेरा बच्चा खाता नहीं है, मेरा बच्चा पीता नहीं है, मैं क्या करूँ। तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया है। तो आप उसे स्टार्टिंग में थोड़ा थोड़ा ऊपर का दूध दे सकती हैं, फिर दही, फिर केला। मैंने क्या करा कि क्योंकि उसके दांत नहीं होते हैं छोटे बच्चे के, तो दांत हाँ ये भी सवाल मुझसे लोग पूछते हैं कि बच्चे के दांत कब निकलेंगे, तो मैं आपको बताना चाहती हूँ बच्चे के दांत करीब दस महीने से आने स्टार्ट हो जाते हैं। साल भर तक आप देखेंगे कि जब तक वो साल भर का हुआ है उसके काफ़ी दांत आ गए हैं। और दूसरी बात ये कि मैं उसे केला पीस करके दूध में देती थी। पहले सिर्फ मैं केला उसको मिक्सी में पीस करके देती थी, बट फिर बाद में मैंने वो केले को दूध में पीस करके देना स्टार्ट करा और आ, मैंने गाजर की खीर उसको देनी स्टार्ट करी। गाजर की खीर कैसे मैंने बनाई? गाजर की खीर को मैंने ऐसे बनाया कि मैंने गाजर घिस लिया दूध में, मैंने गाजर घिस लिया, एक कप दूध में मैंने एक गाजर घिस लिया, उसमें चीनी डाली उस कुकर को बंद करके मैंने सीटी लगा दी। अब उस, क्योंकि उसमें काफ़ी करीब सात आठ सीटी, जब प्रेशर निकल गया तो फिर मैंने उसमें उसको ब्लेंड कर दिया, जैसे कि जो गाजर के आ, मतलब कि घिसा घिसा हुआ है गाजर, वो उसमें मिक्स हो जाए खूब अच्छे से। क्योंकि बच्चा बच्चे को अलखत आती है, दिक्कत होती है, कोई भी चीज़ उसको जो इंटरप्ट करती है निगलने में, तो वो बच्चा थूक देता है या उसको वॉमिट आ जाएगी। तो आप एकदम स्मूथ प्यूरी टाइप का सब कुछ इनिशियली आपको बना के देना पड़ेगा। तो गाजर की खीर एकदम स्मूथ, केला बिल्कुल स्मूथ, और दूध रोटी की रेसिपी गाइस मैंने अपने वीडियो में चैनल पे शेयर कर रखी है, आप दूध रोटी की रेसिपी भी देख सकते हैं। आप दूध दूध रोटी को और टेस्टी बनाने के लिए उसमें दो बिस्किट भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप दो ठो बिस्किट ऐड करके दूध रोटी बनाएंगे तो वो सेरेलैक से बहुत ही बेटर है और बहुत न्यूट्रिशियस है। और गाइज़ मल्टीग्रेन की रोटी बच्चों को खिलाइए। सिंपल आटे की रोटी में क्या है कि कार्बोहाइड्रेट्स बहुत ज़्यादा होते हैं, उसमें न्यूट्रिशन इतना नहीं होता है, तो आपके बच्चे को इतना पोषण नहीं मिल पाएगा। अब बच्चा दाल है, सब्ज़ी है, इतना नहीं खा सकता छोटी एज में, तो बेटर है आप उसके आटे को ही जितना न्यूट्रिशियस बना सकते हैं, आप कोशिश करके उसके आटे को ही न्यूट्रिशियस बनाएं। आटे में आप ओट्स मिला सकते हैं पीस करके, और और सोया बड़ी मिला सकते हैं पीस करके। मैंने उसका रेसिपी भी शेयर करी है अपने चैनल पे, तो बहुत ईज़िली बन जाएगा। और रही दाल की बात, तो आप जब रोटी बनाइए तो उसी में सोया ग्रैन्यूल और ओट्स के अलावा आप थोड़ा सा उसमें बेसन भी डाल सकते हैं, चने की दाल का आटा, बेसन मतलब चने की दाल का आटा। आप चाहें तो अपने अगल बगल कोई अगर फ्रेश पीसता हुआ आटा तो बहुत ही बेहतर है, नहीं तो बहुत सारी कंपनियां भी बेसन बना रही है। मैं उसकी रिकमेंडेशन नहीं दूंगी क्योंकि आजकल सब मिलावट का ही आता है। तो मैं तो एकदम एंटायरली सब अपने घर के पास से ही पिसवाती हूँ और प्योर ही बच्चे को देना पसंद करती हूँ। तो मैं मल्टीग्रेन आटे की रोटी इस तरीके से बच्चे को देती हूँ कि इसमें सोया हो और ये हो, ओट्स हो, थोड़ा सा बेसन हो, और रोटी बना करके दूध में सोक कर लेती हूँ और बस रूम टेम्परेचर में रख करके पीस करके और बच्चे को बिस्किट, कभी बिस्किट डाला कभी बिस्किट नहीं डाला, थोड़ी सी शुगर मिला करके बच्चे को दे देती हूँ। तो उससे बच्चे का पेट बहुत देर तक भरा रहता है, बच्चे को बहुत सारे पोषण मिलते हैं और ये बहुत ही अच्छा होता है खाने में। तो आप थोड़ा सा बच्चे को फ्रूट प्यूरी भी दे सकती हैं, जैसे शाम के टाइम आप उसे, दोपहर के टाइम या सवेरे किसी भी टाइम आप उसे पोमीग्रेनेट हो गया, एप्पल्स हो गए और संतरा हो गया, जो भी फ्रूट्स सीजनल फ्रूट्स आ रहे हैं अभी मार्केट में, आप वो सारे फ्रूट्स को पीस करके आप बच्चे को दे सकती हैं। तो उससे भी बच्चे को काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट्स मिल जाएँगे और आपको सेरेलैक वगैरह ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही और मैं फिर हाज़िर होंगी एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ कि बच्चे को कैसे संभाला जाए और कैसे क्या किया जाए, जिससे कि आप लोग भी एक इंटेलिजेंट मम्मीज़ कहलाओ और बहुत आपको इजी वे में आप अपना बच्चा पाल सको। और गाइज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, मैं उसका हैप्पीली जवाब दूँगी। Thank you.